बल्लब में चल विर्दाने की नमुनाई की मरिहाने बल्लब में चल विर्दाने यम्नाई की मरिहाने बल्लब में चल विर्दाने लगनाजी की मरिहाने बल्लब में चल विर्दाने श्री राम ने कहा है कि हे शिवजी आप मन्ने वाले के दक्षिन करण में मेरा नाम सुनावेंगे वो निश्यत ही मुक्त हो जाएगा अब यहाँ एक विशेस बात है कि काश्याम मरनान मुक्ति ही और रिते ग्यानान मुक्ति ही काशी में मरने से मुक्ति होती है और बिना ग्यान के मुक्ति नहीं होती है एक बार दास काशी गया तो सत्वा वावा मठ के, पीठ के परंपुजिस्री बड़े महराजी अनंतस्री संपन आचारी चरण स्री स्वामी जमुनादासी महराजी हमारे उपर बड़ास नहे था बड़ी कृपा थी उनकी तो पल्ली पार थे गंगाजी के भजन कर रहे थे, हमको बुलवाया था हम गए वहाँ, तो उन्होंने हम से यही प्रश्ण किया, उन्होंने कहा कि रिते ज्यानान नमुक्ति और कास्याम मरना नमुक्ति तो यह तो रिते ज्यानान नमुक्ति तो खंडित हो गई, ज्यान की जरूते नहीं कासि में मरो और मुक्ति हो जाए तो रिते ज्ञानान्न मुक्ति इस रुती की संगती कैसे बैठेगी तो दास ने उनके चरणों में यही निवेदन किया कि रिते ज्ञानान्न मुक्ति कि में भी कोई बाधा नहीं है क्यों जब कोई उत्तम उत्तम महापुरुष अधिकारी मह महापुरुष समर्थ महापुरुष उपदेश करता है तो उसके उपदेश में इतनी सामर्थ होती है कि उपदेश के अभ्यवहित उत्तरक्षण में ज्ञान की उत्पत्ती हो जाती है अरे संकर जी जिसको राम नाम सुनावेंगे, राम तारिक सुनावेंगे, उसको ज्ञान उत्पन नहीं होगा, संकर जी की बाणी से नाम स्रवन करते ही, उसके सारे असुभों का क्षय हो जाएगा, कर्मरासी का क्षय हो जाएगा, ज्ञान उत्पन हो जाएगा, ज्ञान उत् नमुक्ति भी उही है उर्ते ज्ञाना नमुक्ति भी उही है, यह सुनकर वे बहुत संतुस्ट हुए थे, उन्होंने कहा, हमने बहुत लोगों से पूछा लेकर आज हम पूरी तरह हम संतुस्ट हो गए, इसमें स्री संतोस्दासी महराजु आज भूहां, सारा कारे सम्हान रह लिखते हैं उनके गुरुजी की बात यह हम बता रहे है महरजी रामतापनी उप्रिशद में लिखा है स्री रामस्य मनुम काश्याम जजाप ब्रिशबध भजहा मन्वंतर सहस्राइस्तु जप हो मार्चना दिवी हजारों मन्वंतरों तक काशी में रहकर भगवान शिव ने स्री रामतारक सरक्षर मंतर आज का जब किया जब भी किया दसांस होम भी किया अर्चन भी किया तरपन भी किया सविधी स्री रामतारक मंतर का अनुष्ठान किया एक दो वर्स तक नहीं एक दो मन्वंतर तक नहीं हजारों मन्वंतरों तक भगवान शिव ने वहाँ जब किया इसरे तो दास निवेदन करता है कि कासी के तो कणकण में राम नाम व्यापत है कासी के कणकण में स्री राम तारक मंतर व्यापत है इसलिए भगवान शिव की इस पवित्र नगरी में अन्ते मिछण तक गो स्वामी तुलसी दासी महराज विराजे ततह प्रसन्नो भगवान स्री राम अप्राह शंकरम भगवान स्री राम प्रकट हो गए प्रसन्न हो गए शंकर जी से बोले बिने स्वयद भीष्टम तत दास् परमेश्वर बुले हे परमेश्वर तुमको जो भी अभिष्ट हो तुम मांग लो संकर जी ने कहा मनिकरनिकायाम ममक्षेत्रे गंगायाम बा तटे पुनहा मृयते देही तज्जन्तोर मुक्ति नातो वरांतरम मनिकरनिका में किसी की मृति हो जाए गंगाजी के तटपर भी बरती हो जाए तो वह मुक्ती मुक्ती को प्रात करे यहां आप हमें कृपा करके दे दीजिए क्योंकि जीव मुक्ती से बिमुख हो करके नजाने कितने जन्मों से अविद्या जन्ने क्लेश को भोग रहे हैं भगवान तो बहुत प्रसंद थे भगवान बोले आपने तो कहा केवल मनि करने का गंगाजी और गंगाजी का तट पर हम ये थोड़ा और व्यापक दाइरा कर देते हैं कितना कहते क्षेत्रे त्रतव देशे च यत्रकुत्रा पिबा मृताहा इस पूरे आपके काशी ख्षेत्र में कहीं भी कोई मर जाएगा क्रमि कीटा दयो प्यासु मुक्ता संतु चन्न चान्य था कीडे मकोडे भी मुक्तो हो जाएंगे इसमें कोई संदेह नहीं है मुमूरुशोर दक्षणे करने यस्यकस्या पिबास्वयम उपदेख्ष्यसी मन मंत्रम समुक्तो भविता शिवा तुम जिसके कान में उपदेश कर दोगो तो मुक्तो हो ही जाएगा संकर जी बोले महराज भगवान बोले बस बात यह है आपको यह सदावर्त माटना है न मुक्ती का तो आपको कासी छोड़के कहीं नहीं जाना पड़ेगा तो आप तो घुमकड महत्मा हो, फककड महत्मा हो, कभी कहीं, कभी कहीं, कभी कहीं तो इस सदावर्त फिर कैसे बटेगा मुक्ति का भोले बाबा भोले हम कासी छोड़के कहीं नहीं जाएंगा पर एक सर्त है, क्या सर्त है आपको भी कासी छोड़ के कहीं नहीं जाना पड़ेगा आप कहो कि हम तो इधर दर घूमेंगे और हम अके लिए यहां रहेंगे सोसंभू नहीं भगवान ने कहा मैं यहां इस कासी छेत्र को छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगा तो ततकाल विश्वनाजी के निकट भगवान स्री राम ही अवी मुक्तेश्वर शिवलिंग के रूप में प्रगट हो गए काशी विश्वनाथ मंदर में ही अवी मुक्तेश्वर महादेव का दर्शन है प्राए लोग काशी जाते हैं विसुना जी का दर्सन करते हैं अभी मुक्तेश्वर का दर्सन कि ये भी न चले आते हैं पर काशी के पुराने महापुरुशों से विद्वानों से आप पूछो तो वो कहेंगे विसुना जी के गुरू विसुना जी तो सब के गुरू है विसुना जी के गुरू कौन है तो अभी मुक्तेश्वर महादेव को विसुना जी का गुरू बताते है ये विसुना जी के गुरू है, गुरू का मत है, इस्ट हैं, पूज्य हैं, क्योंकि स्री राम ही वहाँ सिविलिंग रूप में है, इसलिए अविमुक्तेश्वर का दर्शन के विना विसुना जी के दर्शन को पूर्ण नहीं माना जाता, इसलिए अविमुक्तेश्वर में ही अभी मुक्तेश्वर महादेव गिराजमाने बोलो अभी मुक्तेश्वर भगवान की जय बल्लब बेखर विर्णाने की मल्याने बल्लब बेखर विर्णाने यम्रानी की मल्याने बल्लब बेखर विर्णाने की मल्याने झाल झाल